इंजीनियरिंग ब्रांच सेलेक्ट करने चलते हो तो तीन क्वेश्चन आपके मन में होता है, कौन बेस्ट है, कौन सा कोर्स बेस्ट है और कहाँ पे प्लेसमेंट होती है। तो प्लेसमेंट पहले बता दें, बिहार के कोई भी कॉलेज में हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। हाँ, कोई भी कॉलेज में हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। तो भाई आई I T में जब हंड्रेड परसेंट नहीं होता है तो आपके बिहार इंजीनियरिंग में कैसे होगा। तो कुछ ऐसे कॉलेज है जहां पर प्लेसमेंट होती है, तो वह आगे हम वीडियो में बता देंगे। और बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे भैया क्या टॉप कॉलेज में जाएंगे तो जॉब फिक्स है? कुछ फिक्स नहीं है। आप पे कंपनी आती है, जिस ईयर रिक्वायरमेंट ज़्यादा रहती है उस साल प्लेसमेंट ज़्यादा होती है, तो वह कॉलेज और कंपनी पे डिपेंड करता है। लेकिन दो चीज़ अपना बढ़ा के रखना, सी जी पी ए और कम्युनिकेशन। चलो तो हम बात करते हैं, बिहार के सभी इंजीनियरिंग कॉलेज बेहतर आपके लिए नहीं है। हाँ, बिहार के सभी इंजीनियरिंग कॉलेज बेहतर नहीं है। अब तो कुछ स्टूडेंट का कमेंट यह भी आ रहा है कि भैया यह बता दो मुझे कि किस कॉलेज में कितना सीट किस ब्रांच में बचा है। तो वीडियो के लास्ट तक देखेगा तो खुद पता चल जाएगा किस कॉलेज में कितना सीटें बची है किस ब्रांच में। चलो अब ब्रांच की बात कर लेते हैं। अब सी एस आपके लिए बेहतर है या मैकेनिकल बेहतर है या इलेक्ट्रिकल बेहतर है, तो चलो लेना।
ज्यादा प्लानिंग मत करना, क्योंकि दुनिया किस तरीके से घूम जाएगी आपको पता नहीं है।
इंजीनियरिंग, इसमें अपॉर्चुनिटीज अभी के टाइम पे बहुत है क्योंकि टेक्नोलॉजी में बहुत पावर है। तो आज नहीं, आने वाले दस, बीस, पच्चीस, पचास सालों तक कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग टॉप पे रहेगा। हम समझ नहीं पा रहा था कि मेरे को क्या करना चाहिए, तो हम इलेक्ट्रिकल प्लस इलेक्ट्रॉनिक्स दोनों ले लिए। आहा, और हम इसके बाद फिर एकदम फील करते अरे हम चतुर ले गए अंदर। अब बात
मजे चल रहे हैं। अरे काहे के मजे चल रहे हैं, मजे करने का उम्र है क्या? जब आता है कि सर बीटेक शुरू तो कर दी है पर अब लग रहा है कि गलती कर दी, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बीटेक कर रहे हैं, हमारे सीनियर्स भी है, पर कहीं ना कहीं जॉब्स नहीं है।
करना चाहते हैं, चलिए हम बता देते हैं मैकेनिकल इंजीनियर में क्या है लाइफ। जहां नौकरी लगेगी ना तुम्हारा लाइफ सॉर्टेड होगा, तुम लाइफ।
हे गाइस, तो O T C one two three में आपका स्वागत है। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करके आगे बढ़ना। आज हम बात करने वाले हैं कहां से कौन से कोर्स लेकर आपको पढ़ने में बेहतर होने वाला है लाइफ में, कहाँ पे सभी सुविधाएं मिलती है कौन से ब्रांच का, और उसके बाद में कौन से कॉलेज में कितना सीट बचा होगा, तो इस पे भी डिस्कस करेंगे। तो स्क्रीन पे आ चुके हैं, आज हम बताएंगे ब्रांच, कॉलेज, उसके बाद में सीट, यह तीन चीज़ पे डिस्कस कर देंगे। अब लाइन से हम ब्रांच कॉलेज पे डिस्कस नहीं करेंगे, टॉप वन कौन है, टॉप टू कौन है, टॉप थ्री कौन है, लेकिन आज सभी कॉलेज में कौन सी ब्रांच में कितना सीट बचने वाला है और कहाँ से कौन से कॉलेज में कौन सा ब्रांच आपको बेहतर ढंग से पढ़ाई होता है, प्लेसमेंट बेहतर ढंग से होता है, इस पे डिस्कस तो कर देंगे। तो वीडियो लास्ट तक देखना, अगर अच्छा सपोर्ट रहा तो नेक्स्ट वीडियो हम वह भी बता देंगे टॉप वन पे कौन कॉलेज है और टॉप टू पे कौन है, टॉप थ्री पे कौन है और टॉप ट्वेंटी तक बता देंगे।
तो वीडियो लास्ट तक देखना और प्लीज़ शेयर करना और सभी लाइक करना। बहुत मेहनत लगा है इस वीडियो को बनाने में और बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना पड़ा बहुत सारे स्टूडेंट से। अभी जितना भी डाटा बताएंगे सभी स्टूडेंट के द्वारा दिया गया डाटा है और वहाँ पे पढ़ रहे हैं आपके सीनियर हैं। तो चलो वीडियो लास्ट तक देखो। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले भागलपुर के बारे में देखो। भागलपुर में मेरे जितने भी स्टूडेंट पहले गए इससे पहले साल, तो वह सारे में बात बताए कि यहाँ पर टॉप वन कौन सा ब्रांच चलता है। तो टॉप वन पे जो बात है यहाँ पे सी एस अभी है भागलपुर में, सॉरी बख्तियारपुर की बात कर रहे हैं। बख्तियारपुर में टॉप वन पे जो ब्रांच है वह सी एस है और सेकेंड नंबर पे आता है सिविल है और थर्ड नंबर पे आपका सी एस है, लेकिन उसके साथ में इंटरनेट जुड़ा हुआ है, सिंपल सी एस नहीं है, इंटरनेट जुड़ा हुआ है। चार नंबर पे आता है यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स और पाँच नंबर पे आता है फायर टेक्नोलॉजी और छः नंबर पे आता है मैकेनिकल। यह सारे ब्रांच थे जो नंबरिंग से मैंने बता दिया प्लेसमेंट के व्यू से और पढ़ाई के व्यू से। अब बहुत सारे स्टूडेंट का आता है कि भैया थोड़ा कॉलेज तो बता ही दिए, तो आप यह बता दीजिए कि सीट कितना वैकेंट है। तो बिल्कुल सही सुन रहे हैं, अब सीट वैकेंट कितना है मेरे स्टूडेंट के द्वारा जो पता चला वह बता देते हैं। सी एस में बात करें, सबसे पहले सी एस में एक नंबर जो ब्रांच है सी एस में, उसमें वैकेंट सीट अभी बारह है, वैकेंट सीट बारह है। और दो नंबर में जो बात कर रहे हैं सिविल में, सिविल में वैकेंट सीट है यहाँ पे पंद्रह, हाँ वैकेंट सीट पंद्रह है। उसके बाद में तीन नंबर की बात करते हैं, तीन नंबर में आया कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक्स, इसमें है टोटल सीट पंद्रह, टोटल सीट पंद्रह बचा हुआ है। उसके बाद अब कैटेगरीज पे डिवाइड होगा, जो SEAT MATRIX आने पर कंफर्म होगा। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स जो चार नंबर पे कोर्स आती है, इसमें बात करें सीट बची हुई है पंद्रह, हाँ सही सुन रहे हैं पंद्रह। उसके बाद पाँच नंबर में जो फायर टेक्नोलॉजी है, फायर टेक्नोलॉजी में सीट बात करें तो बीस है, फायर टेक्नोलॉजी में बीस है। उसके बाद मैकेनिकल आती है छः नंबर पे, मैकेनिकल छः नंबर पे आती है। मैकेनिकल की बात करें छः नंबर पे तो यहाँ पर सीट टोटल कितना है, तो मैकेनिकल की टोटल सीट यहाँ पे अठारह है, बची हुई है। तो यह बख्तियारपुर की बात थी। अब चलो नेक्स्ट कॉलेज आता है। नेक्स्ट कॉलेज हमारा आता है भागलपुर, सही सुन रहे हैं, नेक्स्ट कॉलेज भागलपुर आता है। थोड़ा जूम कर ले जिससे आसानी होगी आपको। देखो भागलपुर में कौन कौन सी ब्रांच है, तो भागलपुर में कुछ ब्रांच है, जैसे में एक नंबर पे आता है यहाँ भी C S, simple C S, उसके बाद में सिविल आता है, उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आता है, उसके बाद बात करें तो यहाँ पर सिविल आता है, उसके बाद आपका यहाँ पर इलेक्ट्रिकल आता है, उसके बाद में मैकेनिकल आता है। यह ब्रांच हो गया। यह लाइन से हम डिवाइड करें, एक नंबर में सी एस आएगा, दो नंबर में बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आएगा, तीन नंबर पर सिविल आएगा, चार नंबर पर इलेक्ट्रिकल आएगा और पाँच नंबर पे आपका मैकेनिकल आएगा। तो यह ब्रांच हो गई जो प्लेसमेंट के व्यू से और उसके बाद पढ़ाई के व्यू से बताया। अब सीट की बात कर लेते हैं। सीट की सही सुन रहे, सीट की। चलो तो सीट पे हम बात करेंगे तो सीट यहाँ पे सी एस की जो होगी, सी एस की पाँच सीटें हैं, सी एस की पाँच सीटें हैं भागलपुर में। उसके बाद में हम कंप्यूटर साइंस में पाँच सीटें हो गई। उसके बाद दो नंबर में इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में बात करें तो यहाँ पे बारह सीटें हैं। उसके बाद बात करें हम नेक्स्ट कोर्स में, नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं सिविल में, तो सिविल में लगभग यहाँ पे दस सीटें हैं, ठीक है। और मैकेनिकल में लगभग यहाँ पे पच्चीस सीटें हैं। और नेक्स्ट बात करें आपको इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में तो बारह सीटें हैं यहाँ पे। और इलेक्ट्रिकल की बात करें तो पंद्रह सीटें हैं इलेक्ट्रिकल में। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यह सारे ब्रांच में इतने सीटें हैं। वीडियो पसंद आए तो सभी लाइक करना और ध्यान से देखना, वीडियो में इधर उधर भाग जा रहे हो और तो फिर से बैक करके देख लेना क्योंकि समझना बहुत ज़रूरी है। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं ब्रांच। नेक्स्ट मधेपुरा कॉलेज आता है। मधेपुरा में देखो आपको सबसे अच्छा पढ़ाई जो मिलेगा यहाँ पे सिविल का मिलेगा, सबसे अच्छा सिविल का मिलेगा, उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स का मिलेगा, उसके बाद सी एस का मिलेगा, उसके बाद civil engineering with computers application है इसका मिलेगा, उसके बाद में थ्री डी का मिलेगा, तब जाकर मैकेनिकल के मिलेगा। यह पढ़ाई के मामले में। प्लेसमेंट के मामले में यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले सी एस का होगा, उसके बाद में यहाँ पर इलेक्ट्रिकल का होगा, उसके बाद में सिविल विथ कंप्यूटर साइंस का होगा, तब थ्री डी का होगा और फिर मैकेनिकल का होगा। यह हो गई प्लेसमेंट। अब देखो सीट पे हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो सीट यहाँ पे बात करें सीट में तो सीट देखो यहाँ पर थ्री डी की सीट जो है, थ्री डी की यहाँ पे सीट लगभग बचने वाली है पंद्रह, थ्री डी का पंद्रह रहेगा। उसके बाद में यहाँ C S civil plus computer science है, इसका सीट रहेगा लगभग बारह, सिविल का सीट रहेगा दस, उसके बाद में कंप्यूटर साइंस का सीट रहेगा पाँच और इलेक्ट्रिकल का सीट रहेगा बारह, उसके बाद में मैकेनिकल का सीट रहेगा बीस। यानी कि देखो सभी कॉलेज में मैकेनिकल का सीट सबसे ज़्यादा बचने वाला है। चलो अब देखो नेक्स्ट हम बात करते हैं दरभंगा कॉलेज पे। हाँ दरभंगा में बात करते हैं, दरभंगा में किस में सीट ज़्यादा बचने वाली है। तो देखो दरभंगा में टॉप पढ़ाई जो होती है ना, दरभंगा में टॉप पढ़ाई जो होती है कंप्यूटर साइंस का, उसके बाद सिविल का होता है, उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल का होता है, उसके बाद में फायर टेक्नोलॉजी हो गया, तब मैकेनिकल हो गया, मैकेनिकल हो गया, यह सारे बात है। तो चलो अब देखो सीट पे हम बात कर लेते हैं। सीट, हाँ सही सुन रहे हैं, सीट। तो सीट में सबसे ज़्यादा सीट जिसका होगा, आ, सीट सबसे ज़्यादा, तो देखो सीट में सिविल में बात करते हैं। सिविल में यहाँ पर कितना सीट होगा, सिविल में पंद्रह सीटें अप्रॉक्स आने वाले हैं। और कंप्यूटर साइंस में अब बात करें, कंप्यूटर साइंस में यहाँ पे छः सीटें रहेगी। उसके बाद में इलेक्ट्रिकल की बात करें, इलेक्ट्रिकल में बारह सीटें रहने वाली है। फायर टेक्नोलॉजी की बात करें तो बीस प्लस सीटें रहेगी इसमें। और मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में यहाँ पे अट्ठारह के अप्रॉक्स में सीट रहेगी। तो यह सीट थी। अब चलो नेक्स्ट कॉलेज आता है गया। नेक्स्ट कॉलेज आता है गया। प्लेसमेंट और यहाँ पे पढ़ाई के व्यू से बात बात करें तो नंबर वन पे यहाँ पे सिविल होता है, नंबर वन पे सिविल होता है। उसके बाद होता है कंप्यूटर साइंस। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करें कंप्यूटर साइंस के बाद की बात करें तो कंप्यूटर साइंस के बाद में आता है आपका इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद मैकेनिकल आता है। यह बात हो गई ब्रांच की। अब हम बात करते हैं थोड़ा सीट की, सही बात सुन रहे हैं, थोड़ा सीट की हम डिस्कस कर लेते हैं। अब सीट में देखो यहाँ पे सीटें जो सिविल की है, सिविल का यहाँ पर लगभग आठ सीटें होगी। और कंप्यूटर साइंस की यहाँ की बात करें तो बारह सीटें बचने वाली है इस बार। उसके बाद में देखो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो यहाँ पर पंद्रह सीटें आएगी। अब कैटेगरीज वाइज डिवाइड रहेगी, जो SEAT MATRIX आने पर कंफर्म होगा। मैकेनिकल की बात करें तो यहाँ पर मैकेनिकल में लगभग पंद्रह सीटें आने वाली है, हाँ पंद्रह प्लस सीटें होगी। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट आता है वेस्ट चंपारण। अब वेस्ट चंपारण में सबसे अच्छी पढ़ाई जो होती है, सबसे अच्छी पढ़ाई वह होती है यहाँ पर इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग का। उसके बाद होता है पढ़ाई मैकेनिकल का होता है, तब कंप्यूटर सिविल का होता है, तब कंप्यूटर साइंस का होता है, तब इलेक्ट्रिकल का होता है। यह पढ़ाई की बात हुई। यहाँ पर प्लेसमेंट कुछ नहीं होता है, प्लेसमेंट नहीं होता है तो पढ़ाई के व्यू से जाइएगा। और यहाँ पे हॉस्टल वॉस्टल सब कुछ की व्यवस्था है, सभी कॉलेज में हॉस्टल की व्यवस्था है, जहाँ नहीं होगा हम बता देंगे। चलो तो अब सीट पे हम डिस्कस करें तो देखो यहाँ पे सीट बहुत ज़्यादा बचता है। अब देखो सिविल में यहाँ पे पंद्रह प्लस सीटें आएगी, ठीक है। Computer science cyber cafe secretary में यहाँ पे बारह सीटें होने वाली है। और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की बात करें तो यहाँ पे बीस सीटें पहले भी आई थी, इस बार भी बीस आएगी। और इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो यहाँ पे पंद्रह के अप्रॉक्स सीट आएगा। मैकेनिकल की बात करें तो पच्चीस सीटें आएगी, पच्चीस सीटें। यह थी यहाँ की। अब नेक्स्ट बात करते हैं साबोर की। अब साबोर में देखो नंबर वन चीज़ कहाँ चीज़ की पढ़ाई होती है, तो देखो शिवहर की, सॉरी शिवहर की। अब शिवहर में देखो नंबर वन चीज़ जो पढ़ाई होती है वह होती है यहाँ पर आपको मैकेनिकल की। सबसे अच्छा पढ़ाई जो होती है यहाँ पर होती है मैकेनिकल की, सही सुन रहे हैं, मैकेनिकल की होती है। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की होती है, तब इलेक्ट्रिकल की होती है, तब कंप्यूटर साइंस की होती है, तब सिविल की होती है। सबसे घटिया पढ़ाई जो होती है ना कंप्यूटर साइंस सिविल की होती है।
अब चलो तो यहाँ पे सीट देखना, सिविल में यहाँ पे अप्रॉक्स पच्चीस आएगी सीट, देखो पच्चीस सीटें आएगी। अब कंप्यूटर साइंस में बात करें तो यहाँ पे पंद्रह आ जाएगी। और उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स में भी बीस प्लस सीटें आने वाली हैं। उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में बात करें तो बीस प्लस यहाँ भी सीट आएगी। मैकेनिकल में बात करें तो पच्चीस प्लस सीटें आएगी, ठीक है, यह सीट थी आपकी। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आता है मेरा अररिया की बात आती है। अब अररिया में देखो क्या चीज़ पढ़ाई सबसे बेहतर होता है। अररिया कॉलेज में आपको ब्रांच देखना है, ब्रांच में डिस्कस करें तो ब्रांच में नंबर वन पढ़ाई जो होती है, यहाँ भी प्लेसमेंट नहीं होता है। अररिया में भी प्लेसमेंट नहीं होता, प्लेसमेंट के व्यू से नहीं जाना, वहाँ पे पढ़ाई के व्यू से जाना। अररिया में देखो, अररिया की बात करें तो अररिया में आपका नंबर वन चीज़ जो पढ़ाई हो रही है वह हो रही है यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की, ठीक है, नंबर वन पढ़ाई। उसके बाद सिविल की हो रही है और नया यहाँ पर इस साल ब्रांच जुड़ा है सी एस, ठीक है, इस साल नया ब्रांच आ गया है सी एस। तो सी एस की अभी पढ़ाई उतना बेहतर नहीं चलेगा, लेकिन ब्रांच जुड़ चुका है। उसके बाद यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, उसके बाद मैकेनिकल है। चलिए मैकेनिकल की भी पढ़ाई यहाँ पर बेहतर होती है। यहाँ पे दो चीज़ की पढ़ाई होती है, इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और उसके बाद में मैकेनिकल, उसके बाद में सिविल की पढ़ाई होती है। तीन सब्जेक्ट की अच्छा पढ़ाई होती है। कंप्यूटर साइंस इस साल जुड़ा है, वहाँ पे पढ़ाई उतना बेहतर नहीं होगा, प्लेसमेंट भी नहीं होता है। यहाँ पर देखो सी एस में लगभग सीट आएगी इस बार तो बीस प्लस यहाँ पे सीट आने वाली है। उसके बाद देखो अब हम ब्रांच वाइज देखो, अब सी एस की बात करें, सॉरी यहाँ पे हम सी एस की बात करते हैं, सी एस में बीस सीटें आएगी, ध्यान से बात को सुनना। उसके बाद में सिविल की बात करें, सिविल में यहाँ पे पच्चीस सीटें आएगी अप्रॉक्स। इलेक्ट्रिकल की बात करें, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की डबल ई की, तो डबल ई में पंद्रह सीटें आने वाला है। उसके बाद में ई सी ई में बात करें, ई सी ई में ई सी ई में बात करें तो यहाँ पर लगभग अठारह सीटें आएगी। मैकेनिकल की बात करें तो पच्चीस प्लस सीटें आएगी, ठीक है, अररिया कॉलेज की थी यह डाटा। चलो नेक्स्ट आता है लखीसराय। लखीसराय में कौन सा ब्रांच बेहतर पढ़ाई होती है, तो देखो बेहतर पढ़ाई यहाँ पर होती है सिविल, फर्स्ट है सिविल। उसके बाद कंप्यूटर साइंस, यहाँ पर देखो कंप्यूटर साइंस ए आई है, तो ये ए आई में उतना ज़्यादा बेहतर पढ़ाई नहीं होता है, लेकिन बच्चे सब बहुत ज़्यादा लेते हैं, तो कंप्यूटर साइंस तो अफवाह ही उड़ रहा है कि बच्चे सब वह सब ले रहे हैं, लेकिन लेने से उतना बेनिफिट मेरे अनुसार नहीं है, अच्छे कॉलेज में ना मिले तो। और उसके बाद इलेक्ट्रिकल में आता है, तब मैकेनिकल में पढ़ाई होती है, बेहतर होती है यहाँ पे। तो चलो देखो सीट की बात करते हैं। सिविल में यहाँ पर आपका सीट आएगा लखीसराय में लगभग पैंतीस, लखीसराय में लगभग पैंतीस आने वाला है। उसके बाद देखो इसके बाद में कंप्यूटर साइंस की बात करें तो यहाँ पे आठ सीटें आने वाली है अप्रॉक्स में। इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल की बात करें तो इलेक्ट्रिकल में लगभग पच्चीस सीटें आने वाले हैं। उसके बाद मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में तीस प्लस सीटें आने वाला है, इस बात को ध्यान में रखना। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं समस्तीपुर। समस्तीपुर में देखना कौन कौन सी ब्रांच है और कौन टॉप पढ़ाई होता है। देखो पढ़ाई से व्यू से यहाँ पर जा सकते हो, यहाँ भी प्लेसमेंट की उतना सुविधा नहीं है। यहाँ पर नंबर वन सिविल का पढ़ाई होता है, उसके बाद में आपका मैकेनिकल का होता है, उसके बाद में इलेक्ट्रिकल का होता है, उसके बाद में कंप्यूटर साइंस का होता है। चलो सीट पे हम डिस्कस कर लेते हैं। सीट की बात करें तो देखो यहाँ पे सीट सिविल में आपका लगभग पच्चीस सीटें आएगी। उसके बाद कंप्यूटर साइंस में पंद्रह आ सकता है यहाँ पे। उसके बाद देखो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट हमारा आता है इलेक्ट्रिकल। इलेक्ट्रिकल में लगभग पैंतीस सीटें प्लस आने वाली है। और मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में तीस प्लस आने वाला है यहाँ पे सीट, तो यह सीट हो गई। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं अरवल। अरवल में देखना कि कौन से ब्रांच में कितना सीट आने वाला है। देखो सबसे पहले यहाँ पे कौन से ब्रांच की पढ़ाई होती है। देखो कॉलेज सभी बिल्डिंग अच्छा है। देखो यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पर नंबर वन पढ़ाई जो होती है यहाँ पे सबसे अच्छा होती है। यहाँ पर अभी सिविल का होता है, तब इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का होता है, उसके बाद होती है कंप्यूटर साइंस का। तो देखो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस लोगे तो आपके लिए उतना बेहतर नहीं है, लेकिन देखो अब ब्रांच में कौन सा सीट बेहतर आएगा। सीट की बात करें तो सिविल में आपका दस अप्रॉक्स सीट आएगी यहाँ पे। और उसके बाद में कंप्यूटर साइंस की बात करें तो कंप्यूटर साइंस में लगभग आठ सीटें आने वाली है, क्योंकि बच्चे सेलेक्ट करते हैं कंप्यूटर साइंस ज़्यादा। और इलेक्ट्रिकल की बात करें तो इलेक्ट्रिकल में डबल ई में आपका लगभग पच्चीस सीटें प्लस आने वाली है। और मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में आपका यहाँ पर आने वाला कितना है, तो मैकेनिकल में आपका यहाँ पे आने वाला है बीस प्लस सीटें। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं औरंगाबाद के। औरंगाबाद में कितना सीटें आने वाले हैं, कौन से ब्रांच में। देखो यहाँ पे कौन से ब्रांच बेहतर पढ़ाई होता है यह पहले समझो। यहाँ पे आपको मैकेनिकल ले ले बेहतर है आपके लिए, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग बेहतर है, इलेक्ट्रिकल बेहतर है, सिविल बेहतर है, ठीक, कंप्यूटर साइंस भी बेहतर है। यहाँ पे सभी ब्रांच का लेवल बराबर है, कहीं भी उतना बेहतर ढंग से उतना पढ़ाई नहीं होता, लेकिन सबका लेवल बराबर है। कोई भी ब्रांच यहाँ पर मिल रहा है तो एक ही लेवल का आपको पढ़ाई मिलेगा। तो चलो ब्रांच में <laughs> सीट कितना आता है देखो। अब हम सिविल की बात करें तो सिविल में आपका पंद्रह प्लस सीट आएगी। कंप्यूटर साइंस में बात करें तो यहाँ पे आपका बारह प्लस आएगा सीट। इलेक्ट्रिकल में बात करें तो इलेक्ट्रिकल में यहाँ पर लगभग पंद्रह सीटें आएगी। इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में बात करें तो दस प्लस आएगी। और मैकेनिकल की बात करें तो बीस प्लस सीटें रहेगी।
चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं बांका कॉलेज में। बांका कॉलेज में प्लेसमेंट होती है भैया, हाँ सही सुन रहे हैं, प्लेसमेंट होती है। अब बात करें यहाँ पे कॉलेज बेहतर है यह कॉलेज बेहतर है। अब यहाँ पे कौन सी सब्जेक्ट का प्लेसमेंट होता है और बेहतर पढ़ाई भी होता है, तो देखो सबसे अच्छा पढ़ाई यहाँ पे कंप्यूटर साइंस का होता है, उसके बाद आपका सिविल का होता है, तब कंप्यूटर साइंस आपका इंटरनेट का होता है, तब इलेक्ट्रिकल का होता है, इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन का होता है, तब मैकेनिकल का होता है। यह ब्रांच हो गई। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं कि कैसे सीट है। तो सीट की बात करें तो सिविल में आपका लगभग पंद्रह सीटें आने वाली हैं, कंप्यूटर साइंस में आठ सीटें रहेगी, उसके बाद कंप्यूटर साइंस इंटरनेट में लगभग पंद्रह सीटें रहेगी, उसके बाद इलेक्ट्रिकल में बात करें तो बीस सीटें आने वाली हैं, और मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स में बात करें तो लगभग दस सीटें रहेगी, और मैकेनिकल की में बात करें तो मैकेनिकल में लगभग आपका पंद्रह सीटें रहेगी। चलिए बांका का हो गया। देखो भोजपुर, भाई भोजपुर, चलो अब भोजपुर कॉलेज में बात करें तो आपका यहाँ पे भी सभी सब्जेक्ट लेवल बराबर है, कहीं भी आपका यहाँ पर कहा जाए कोई भी सब्जेक्ट ज़्यादा बेहतर पढ़ाई हो नहीं है। तो चलो यहाँ पर हम बात करते हैं भोजपुर में आपका एक नया सी एस ब्रांच जुड़ चुका है यहाँ भी। चलो अब यहाँ पे सीट आपका बढ़ चुका है, सी एस में लगभग दस सीटें आने वाली है। उसके बाद यहाँ पर देख लो मैकेनिकल की बात करें, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में सबसे पहले सिविल में बात करें, सिविल में यहाँ पर पंद्रह प्लस सीटें रहेगी और इलेक्ट्रिकल में भी पंद्रह रहेगी। उसके बाद में इंस्ट्रूमेंट इंजीनियरिंग में लगभग बीस प्लस सीटें रहेगी और मैकेनिकल में आपका बीस प्लस सीटें रहेगी। चलो नेक्स्ट बात करते हैं बक्सर में। भाई बक्सर का अपना हॉस्टल नहीं है, कॉलेज खुद का भी नहीं है अभी अभी इसका बख्तियारपुर में क्लास चलता है, तो बक्सर आपको लेने के लिए उतना हम सजेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे आपको कठिनाइयाँ की सामना करना पड़ेगा। और यहाँ पे सीट हर ब्रांच में बीस प्लस खाली रहेगा, सही सुन रहे हैं, यहाँ पे बीस प्लस सीटें खाली रहेगा ऑल ब्रांच में। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं गोपालगंज। गोपालगंज आपके लिए बेहतर कॉलेज एक तरह से माना जा सकता है। अब यहाँ पे देखो कि आपको हम सबसे बेहतर बता दें तो सबसे बेहतर यहाँ पे सिविल करना बेहतर है आपके लिए। सिविल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, इंजीनियरिंग, उसके बाद में मैकेनिकल हो गया, यह सभी बेहतर है और ये सभी में बीस प्लस सीटें आने वाली है। और उसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं कंप्यूटर साइंस। कंप्यूटर साइंस में लगभग आठ सीटें आने वाली हैं। चलिए नेक्स्ट कॉलेज आता है जमुई। अब जमुई की बात करें तो जमुई में देखो यहाँ पर सबसे बेहतर कौन सा ब्रांच करने वाला है, तो ये देखो कंप्यूटर साइंस कर लो, उसके बाद में इलेक्ट सिविल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग हो गया, यह तीनों ब्रांच यानी कि ई सी ई और उसके बाद में सिविल प्लस में सी एस और प्लस में आपको बता दें सिविल, यह तीनों बेहतर है यहाँ से करना और तीनों में लगभग पंद्रह प्लस सीटें आने वाली है। और उसके बाद में मैकेनिकल एक बच गया, सही सुन रहे हैं, मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल। तो डबल ई की बात करें तो डबल ई में यहाँ पर लगभग बीस सीटें आएगी। और मैकेनिकल की बात करते हैं, मैकेनिकल में यहाँ पर लगभग पच्चीस सीटें आएगी, प्लस पच्चीस प्लस ही सीटें आएगी। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं जहानाबाद की। हाँ सही सुन रहे हैं, जहानाबाद की। तो जहानाबाद में एक ब्रांच बढ़ चुका है, सी एस ब्रांच। तो देखो सी एस ब्रांच में यहाँ पे लगभग आपका आठ दस सीटें आएगी, आठ दस सीटें आने वाली है। और यहाँ पर सी एस इस साल स्टार्ट हुआ है, यानी कि पढ़ाई कुछ नहीं होने वाला है सी एस के लिए। चलो अब देखो जहानाबाद में सिविल बेहतर है, इलेक्ट्रिकल बेहतर है, मैकेनिकल बेहतर नहीं है, क्योंकि मैकेनिकल का टीचर वहाँ पे नहीं है सही। अब देखो यह तीनों ब्रांच की बात करें, तीनों में बीस प्लस सीटें आने वाले हैं, बीस प्लस सीटें। चलो उसके बाद कैमूर की बात करते हैं। भाई कैमूर का अपना हॉस्टल अभी नहीं रेडी है, सही सुन रहे हैं, कैमूर का अपना हॉस्टल रेडी नहीं है और यहाँ पे पढ़ाई भी उतना बेहतर ढंग से नहीं होती है। चलो तो हम डिस्कस कर लेते हैं कि कैमूर का क्या स्थिति है। तो कैमूर में बता दें कि आपको कंप्यूटर साइंस ले ले तो बेहतर है, उसके बाद में कंप्यू इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग ले ले बेहतर है। उसके बाद देखो यहाँ पे सभी ब्रांचेज में सीटें जो है, सही सुन रहे हैं, अब सभी ब्रांचेज की बात करें, सभी ब्रांचेज में पंद्रह प्लस सीटें आने वाली है। और यहाँ पर मैकेनिकल मैकेनिकल की बात करें, मैकेनिकल में आपका पच्चीस प्लस सीटें आएगी, पच्चीस प्लस। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं खगड़िया। देखिए खगड़िया का खुद का कैंपस हो चुका है और खुद का हॉस्टल भी है। यहाँ पे पढ़ाई बहुत अच्छी होती है और क्या चीज़ की होती है, तो यहाँ पर देखो आपको पढ़ाई की बात करें तो पढ़ाई के मामले में और प्लेसमेंट के मामले में सबसे अच्छा आपको सिविल ले लीजिए, सिविल बेहतर है, कंप्यूटर साइंस बेहतर है, इलेक्ट्रिकल बेहतर है, मैकेनिकल भी बेहतर है। अब देखो यहाँ पे बात करें मैकेनिकल में आपका पच्चीस प्लस सीट आएगी और उसके बाद में इलेक्ट्रिकल में बीस प्लस आएगी। उसके बाद बात करें सिविल में तो सिविल में पंद्रह प्लस आएगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मधुबनी। तो भाई मधुबनी की बात करते हैं, मधुबनी में कौन से ब्रांच लेना बेहतर होगा। तो मधुबनी में टॉप ब्रांच जो आती है यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग आती है मधुबनी में टॉप। और सी एस इस बार अप्लाई हुआ है तो सी एस में उतना बेहतर अपॉर्चुनिटी नहीं है यहाँ से करने पे, सही सुन रहे हैं, यहाँ से सी एस मत करना, सही सुन रहे हैं, यहाँ से सी एस करने की ज़रूरत नहीं है। देखो अब कम सिविल लोगे तो सिविल में लगभग तीस सीटें आने वाली है और इलेक्ट्रिकल में लगभग बीस सीटें रहेगी और उसके बाद में मैकेनिकल की बात करें तो पच्चीस प्लस सीटें रहेगी।
चलो नेक्स्ट बात करते हैं नवादा कॉलेज। तो नवादा कॉलेज में भाई अभी सुविधाएं कम है। हाँ, नवादा कॉलेज में सुविधाएं कम है, वह लेने से उतना बेहतर नहीं है। वहाँ पे सभी कोर्स की पढ़ाई लेवल इक्वल है, क्योंकि वहाँ पे प्रोफेसर है ही नहीं। और प्रोफेसर नहीं है तो देखो यहाँ पे आपको ब्रांच बता दें तो ब्रांच आपको प्राइवेट जॉब करना है तो ब्रांच आपको लिए इलेक्ट्रिकल बेहतर होगा, यहाँ पे बीस प्लस सीटें आएगी। मैकेनिकल की बात करें, सॉरी मैकेनिकल की बात करते हैं, मैकेनिकल में तो मैकेनिकल में आपका सीटें तीस प्लस रहेगी यहाँ पे, और सिविल की बात करें तो पंद्रह प्लस रहेगी। और कंप्यूटर साइंस यहाँ पे अप्लाई इस बार हुआ है तो कंप्यूटर साइंस में बीस प्लस सीटें आएगी। चलो अब शेखपुरा की बात करते हैं। शेखपुरा में बात करते हैं तो सिविल ले लो, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग ले लो या इलेक्ट्रिकल ले लो, या तीनों में आपका सीट बीस प्लस आने वाली है। हाँ सही सुन रहे हैं, बीस प्लस सीट आएगी और बेहतर भी है यहाँ से करने का, प्लेसमेंट नहीं होता है बट एजुकेशन बेहतर मिलता है। मैकेनिकल में पच्चीस प्लस सीटें आएगी। हाँ नेक्स्ट कोर्स बात करते हैं। नेक्स्ट आता है सिवान कॉलेज। अब सिवान में देखो कि सिवान में आपको बेहतर क्या होने वाला है। सिवान में आपको अगर यह कोर्स मिल जाए तो बेहतर है। हाँ सही सुन रहे हैं, क्योंकि वहाँ भी प्लेसमेंट की सुविधा नहीं है, बट एजुकेशन लेना है और सिंपल ग्रेजुएशन से अच्छा होता है। तो देखो यहाँ पे बात करें कि आपका सिविल बेहतर होता है, इलेक्ट्रिकल बेहतर होता है, मैकेनिकल बेहतर होता है। कंप्यूटर साइंस की उतनी पढ़ाई नहीं होती है तो कंप्यूटर साइंस मत लेना यहाँ पे, आप यह सारे कोर्स लो अच्छा रहेगा। और यहाँ पे अपॉर्चुनिटी अच्छा है, कंप्यूटर साइंस लेते हो तो खुद से मेहनत करना पड़ेगा। चलो और सीट की बात करें तो सीट में यहाँ पे लगभग एक कंप्यूटर साइंस में कम सीटें आएगी, लगभग दस सीटें आएगी, और इलेक्ट्रिकल में लगभग पंद्रह सीटें आएगी, और मैकेनिकल और सिविल की बात करें तो यहाँ पे बीस प्लस सीटें आने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कॉलेज आता है वैशाली। अब वैशाली की बात करें तो वैशाली भाई बेहतर है आपके लिए कॉलेज। वहाँ पे आपको कुछ चीज़ें की पढ़ाई बहुत अच्छी होती है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग सबसे नंबर वन पे पढ़ाई वहाँ पे होती है। पढ़ाई के मामले बता रहे हैं, प्लेसमेंट के मामले बता रहे हैं। <coughs> उसके बाद सिविल है, उसके बाद देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट में आपका आता है यहाँ पे सिविल के बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, और उसके बाद में देख सकते हैं मैकेनिकल हो गया। मैकेनिकल में लगभग पच्चीस सीटें आएगी प्लस में, और बाकी सब में बीस सीटें आएगी। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं मुंगेर में। देखिए मुंगेर में भाई अभी पढ़ाई उतनी बेहतर नहीं चलती है, लेकिन कॉलेज बेहतर है, हॉस्टल भी है। अब देखो यहाँ पे हम सुविधाएं बता दें तो सिविल अच्छी है, कंप्यूटर साइंस भी सही है, मैकेनिकल बहुत अच्छा है, इलेक्ट्रिकल में घिच घाच के पढ़ाई होती है। यहाँ पर और सारे सब्जेक्ट में सभी में बीस प्लस सीटें आने वाली है, टेंशन नहीं लीजिए।
किशनगंज की बात करते हैं। किशनगंज आपके लिए गुड कॉलेज बन सकती है पढ़ाई के मामले में। अब देखो किशनगंज में इलेक्ट्रिकल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन हो गया, दो नंबर दोनों कॉलेज में आपको दोनों सब्जेक्ट में पंद्रह प्लस सीटें आएगी और बेहतर पढ़ाई भी होती है। मैकेनिकल में आपका पच्चीस प्लस आएगा, लेकिन पढ़ाई उतनी सुविधाएं अच्छी नहीं है। और सिविल के लिए यहाँ पर बीस प्लस आएगा, लेकिन सुविधाएं कुछ नहीं है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं कटिहार। कटिहार आपके लिए बेस्ट कॉलेज है, बहुत ही बेस्ट है। यहाँ पे सीटें की देखिएगा, यह पुराना कॉलेज है, आपके लिए बेस्ट है। सिविल की बात करें तो सिविल में आपका दस प्लस सीटें आएगी और यहाँ पे पढ़ाई अच्छी होती है कटिहार में भी। अब देखो कंप्यूटर साइंस की बात करें तो कंप्यूटर साइंस में पाँच प्लस सीटें आएगी और यहाँ पे पढ़ाई अच्छी होती है। उसके बाद में बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग यानी ट्रिपल ई, इसमें बीस प्लस सीटें आने वाली है और पढ़ाई अच्छी होती है। फूड टेक्नोलॉजी की बात करें, फूड टेक्नोलॉजी में भी बीस प्लस सीटें आएगी। चलो नेक्स्ट आता है छपरा। छपरा भी बेस्ट कॉलेज है, बहुत ही बेस्ट है। और यहाँ पे बात करें तो कौन सा ब्रांच आपके लिए बेस्ट है, तो हम नोट करके रखे हैं पहले से, क्योंकि बच्चे सबको दिक्कत ना हो। यहाँ पे देखो सबसे अच्छा कंप्यूटर साइंस पढ़ाई होती है, यहाँ पे पाँच सीटें आएगी, प्लस में आएगी पाँच है। और सिविल उसके बाद में है दस प्लस सीटें आएगी। उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स है, यहाँ पे भी दस प्लस सीटें आएगी। उसके बाद में फूड प्रोसेसिंग है, बेहतर ढंग से यहाँ पे पढ़ाई होती है, पंद्रह प्लस सीटें आएगी। मैकेनिकल भी बेहतर ढंग से पढ़ाई होती है, यहाँ पे बीस प्लस सीटें आएगी। चलो उसके बाद आता है M C E Motihari. M C E Motihari college भी बेस्ट है आपके लिए और पढ़ाई भी यहाँ पे अच्छी होती है। सबसे अच्छा यहाँ पे पढ़ाई आपका सिविल का होता है, उसके बाद कंप्यूटर साइंस का होता है, उसके बाद में electrical communication engineer electrical electronics engineering का होता है, तब मैकेनिकल का होता है, उसके बाद में सिविल प्लस में कंप्यूटर एप्लीकेशन का होता है। यहाँ पर देखो इसका सीट कंप्यूटर एप्लीकेशन का सीट दस प्लस आने वाला है। सिविल की बात करें तो पंद्रह प्लस आएगा, कंप्यूटर साइंस की बात करें तो पाँच प्लस आएगा और इंटेलिजेंट में बात करें कंप्यूटर साइंस के इंटेलिजेंट ए आई में लगभग दस प्लस सीटें आएगी। उसके बाद मैकेनिकल की बात करें तो मैकेनिकल में आपका बीस प्लस सीटें आएगी। अब चलो एम I T Muzaffarpur, बहुत सारी का क्वेश्चन आ रहा था कि एम I T Muzaffarpur में सी एस ब्रांच होता है, सी एस ब्रांच नहीं होता है, I T branch होता है और I T branch में पाँच सीटें बहुत है इस साल। और लेदर टेक्नोलॉजी में बीस सीटें आएगी और उसके बाद में मैकेनिकल में बीस सीटें आएगी, प्लस में आ सकती है। और सिविल की बात करें तो दस सीटें आएगी। उसके बाद में इलेक्ट्रिकल की बात करें तो पंद्रह सीटें आ सकती है। उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन की बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का भी बारह सीटें प्लस आ सकती है।
चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे कौन से ब्रांच लेना बेहतर होगा। तो number one branch I T branch आता है, उसके बाद में सिविल आता है, उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आता है, इसके बाद में इलेक्ट्रिकल आता है, तब बायो मेडिकल आता है, उसके बाद में आपका लेदर टेक्नोलॉजी आता है, तब मैकेनिकल आता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं चंडी की। तो चंडी में देखो यार, चंडी भी बेहतर कॉलेज है, यहाँ पर भी प्लेसमेंट होती है और सुविधाएं हैं और सुविधाएं बहुत कुछ है। और यहाँ पर नंबर वन चीज़ पढ़ाई जो होती है सिविल की होती है। उसके बाद बात करें नेक्स्ट बात होती है कंप्यूटर साइंस की होती है, तब इलेक्ट्रिकल की होती है, तब मैकेनिकल की होती है। देखो भाई मैकेनिकल के बाद में रखने का यही है कि हार्ड वर्किंग करना पड़ता है मैकेनिकल वाले स्टूडेंट का। अब यहाँ पर सीटें की बात कर ले, सही सुन रहे हैं, सीटें की, तो सीटें सभी ब्रांच में पंद्रह प्लस सीटें आएगी। हाँ पंद्रह प्लस आएगी, लेकिन कंप्यूटर साइंस हो गया, सी एस हो गया, उसके बाद सिविल हो गया, यहाँ पे दस सीटें आ सकती है। चलिए नेक्स्ट हम ब्रांच बात करते हैं पूर्णिया इंजीनियरिंग कॉलेज। अब पूर्णिया इंजीनियरिंग कॉलेज में देखना कि यहाँ पे सीटें आपका नंबर वन पढ़ाई जो होती है सिविल होती है, उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग होती है, तब मैकेनिकल होती है, तब सी एस होती है, तो उसके बाद कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग होती है। उसके बाद देखते हैं कि अब इसमें सबसे अच्छी सीटें जो होती है, सबसे अच्छी ब्रांच जो होती है, यहाँ पे आपको प्लेसमेंट की सुविधा से लेनी है तो आपको सबसे अच्छा है सिविल ले लीजिए या कम इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग ले लीजिए या मैकेनिकल ले लीजिए। अब हम देखेंगे सीट की, तो सीट में बात करते हैं मैकेनिकल में और ई सी ई में यहाँ पे बात करें तो आपका पंद्रह प्लस सीटें आएगी और पंद्रह प्लस सीटें आएगी। और उसके बाद में हम बात करें और सर भी ब्रांच सिविल हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, उसमें दस प्लस सीटें आ सकती हैं। चलिए बेगूसराय बात करें तो यह भी आपके लिए टॉप कॉलेज में आता है और यह बेहतर कॉलेज है। यहाँ पे नंबर वन चीज़ पढ़ाई होती है केमिकल की पढ़ाई होती है, उसके बाद में कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग होती है, उसके बाद में कंप्यूटर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग होते हैं, तब मैकेनिकल होती है। और यहाँ पे देखो भाई आ, सीट की बात करें तो केमिकल में लगभग बीस सीटें आने वाली है, उसके बाद में कंप्यूटर साइंस में पाँच सीटें आने वाली है, इलेक्ट्रिकल की इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में लगभग पंद्रह सीटें आने वाली है और उसके बाद में बात करें मैकेनिकल में बीस सीटें आने वाली है और सिविल की बात करें तो पंद्रह सीटें अप्रॉक्स में आएगी। उसके बाद में सासाराम में बात करें तो सासाराम में भाई इसमें ये भी कॉलेज सही है और सासाराम में सबसे अच्छा पढ़ाई होता है सिविल और सी एस का, उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स का। अब यहाँ पे ये तीनों ब्रांच में सीटें लगभग दस के अप्रॉक्स में रहेगा, मैकेनिकल में बीस प्लस सीटें आ जाएगी। चलो नेक्स्ट बात करते हैं सीतामढ़ी में। सीतामढ़ी में सबसे अच्छा पढ़ाई अभी कंप्यूटर साइंस का होने वाला है और सी एस का होने वाला है और यह दोनों में सीट लगभग दस प्लस होगा। बाकी सब अदर्स जो ब्रांचेज है जो आपको स्क्रीन पर देख रहा है, माइनिंग इंजीनियरिंग हो गया, उसके बाद computer civil plus computer application हो गया, उसके बाद में आपको कंप्यूटर साइंस ए आई हो गया या इलेक्ट्रिकल हो गया, यह सारे में पंद्रह प्लस सीटें आएगी और पढ़ाई यहाँ पर नॉर्मल होती है।
चलो नेक्स्ट बात करते हैं सहरसा इंजीनियरिंग पे। तो सहरसा इंजीनियरिंग में भाई सबसे बेहतर पढ़ाई होती है तो कंप्यूटर साइंस की होती है, तब इलेक्ट्रिकल की होती है, तब सिविल आ, सिविल की होती है। और यह तीनों ब्रांच में लगभग पंद्रह सीटें आएगी। और बाकी सब में बात करें तो यहाँ पे मैकेनिकल हो गया, उसमें बीस प्लस सीटें आएगी। उसके बाद में आ, मैं बीस प्लस सीटें आएगी। और उसके बाद सुपौल कॉलेज की बात करें तो सुपौल में सबसे अच्छा पढ़ाई होता है सिविल का, कंप्यूटर साइंस का, तब इलेक्ट्रॉनिक का। मैकेनिकल में लगभग पच्चीस प्लस सीटें आएगी और पढ़ाई सही होती है, ठीक ठाक होती है। कंप्यूटर साइंस में यहाँ पर लगभग पाँच सीटें आएगी और बाकी सब में पंद्रह प्लस सीटें आएगी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यह तीनों कॉलेज को मत लेना, भूल कर भी मत लेना, मत लेना, हम इस पर डिस्कस नहीं करेंगे। चलो यह सारे कॉलेज नहीं लेना। अगर वीडियो सभी को अच्छी लगी हो तो सभी लाइक करना और वीडियो को ज़्यादा शेयर करना। हम नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत बेहतर ढंग से बताने वाले हैं, जो है कट ऑफ बताएंगे और रैंकिंग बताएंगे कौन टॉप कॉलेज है। तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों में शेयर करो और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.